जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आशा है आप सब स्वस्थ हैं। दोस्तों आज अपन डिस्कस करने वाले हैं कनिष्ठ अभियंता, इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल और जो सिविल का जो पेपर हुआ था दोस्तों 2020 में 2020 में जो पेपर हुए थे 2020 की वैकेंसी की बात अपन करने वाले हैं यहाँ पर। दोस्तों सबसे पहले यहाँ पर जो शेड्यूल रहेगा उसमें अपन डिस्कस करेंगे ओनली जीके के क्वेश्चंस। दोस्तों कौन से क्वेश्चंस अपन जीके के क्वेश्चंस जो कि पेपर्स में आए थे उनको अपन डिस्कस करेंगे। उसके बाद फर्दर अपना प्रोसेस रहेगा कि टेक्निकल पेपर को इलेक्ट्रिकल, सिविल, मैकेनिकल, मैकेनिकल के डिग्री के और डिप्लोमा के, सिविल के डिग्री के और डिप्लोमा के, इन सब के पेपर अपन एक एक करके डिस्कस करने वाले हैं। दोस्तों एक मेजर अपडेट और आया है कि पहले 2020 में क्या था, 2020 में 2020 में नेगेटिव मार्किंग नहीं थी, नेगेटिव मार्किंग नहीं थी, लेकिन जो 2022 में पेपर होने वाला है, 2022 में जो पेपर होने वाला है उसमें one by third negative marking add कर दी गई है। सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर क्या कर दिया गया है, one by third negative marking add कर दी गई है। तो दोस्तों क्वेश्चनों का टाइप वही रहेगा, वही 40 क्वेश्चन जीके के और 80 क्वेश्चन अपने डिग्री डिप्लोमा जो अपनी ब्रांच है उस ब्रांच के 80 क्वेश्चन आने वाले हैं। टाइम वही 2 घंटे का रखा जाएगा और मार्क्स 120 रखे जाएंगे। दोस्तों इसी के साथ एक मेजर अपडेट और किया गया है। मेजर अपडेट क्या है, इसमें अपने एक टॉपिक जोड़ा गया है का संविधान का। राजस्थान में जो राज्यसभा, राज्यपाल, मंत्री, मुख्यमंत्री सबसे संबंधित एक टॉपिक जोड़ा गया है जिससे कि क्वेश्चन बनेंगे इस बार। चलिए डिस्कस करते हैं अपन। वो बाकी का सिलेबस वही है, हिस्ट्री, ज्योग्राफी वैसे की वैसे ही है और जीके वैसे की वैसे ही है। चलिए डिस्कस करते हैं सबसे पहले क्वेश्चन पर। सबसे पहला क्वेश्चन है एग्रो क्लाइमेट जोन। ये पेपर कौन सा है, सबसे पहले मैं आपको बता दूं, ये है डिप्लोमा, Mechanical Diploma 2020 में इवनिंग शिफ्ट में जो पेपर हुआ था उसको अपन डिस्कस। चलिए क्वेश्चन है एग्रो क्लाइमेट जोन कौन से एग्रो क्लाइमेट जोन कौन सी डिस्ट्रिक्ट में है, ये पूछा है इसने। और क्या पूछा है, सही जोड़ा सम्मिलित करो। तो सही जोड़े की बात करते हैं अपन, तो यहाँ पर जो ये दौसा है, दौसा के लिए एग्रो क्लाइमेट जोन है थर्ड ए। दोस्तों राजस्थान अपना इस तरीके से, मैं राजस्थान का नक्शा आपको प्रॉपर नहीं इस तरीके से डिफाइन करता हूँ। ये जोन अलग-अलग जोन में बांटा हुआ है, राजस्थान को अलग-अलग जोन में बांटा हुआ है। ये आर्द्र हो जाता है, ये उपार्द्र हो जाता है और ये, ये शुष्क हो जाता है। जैसलमेर, जोधपुर ये वाला एरिया, जबकि नागौर ये वाला अरावली क्षेत्र में आ जाता है। तो यहाँ पर इनको थर्ड है, सेकंड है, इस तरीके से डिफाइन किया गया है। तो दौसा जयपुर का जो एरिया है वो किस में आता है, थर्ड ए में दौसा जयपुर का एरिया आता है। ये बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। राजस्थान राज्य प्रदूषण नियंत्रण कंट्रोल, कंट्रोल मंडल का गठन किस प्रकार के प्रदूषण की रोकथाम एवं नियंत्रण के लिए किया गया है? तो दोस्तों इसका जो गठन है वो जल के प्रदूषण को रोकने के लिए किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना, सेवण व लवण घास राजस्थान की किस जलवायु प्रदेश में उगती है? तो दोस्तों यहाँ से आपको सबसे पहले अपन को क्या डिफाइन हो गया माइंड में कि जो वन हो गए, घासें हो गई, इनको अपन को याद करना है। सिलेबस के पॉइंट डिफाइन कर लेने चाहिए कि किस टॉपिक से किस प्रकार से क्वेश्चन आते हैं। तो सेवण और लवण घासों की बात करता हूँ मैं, तो ये मेरे जैसलमेर जोधपुर वाले जोन में मिलती है और इस जोन को मैं शुष्क मानता हूँ। राजस्थान में जो शुष्क एरिया है, रेड जोन है, वो कौन कौन सा है? जैसलमेर, जोधपुर, बाड़मेर, ये वाले रेड जोन कहलाते हैं जिनको शुष्क बोलते हैं। इनमें सेवण घास, लवण घास पाई जाती है। निम्न में से कौन सी परियोजना मध्य प्रदेश, एमपी, गुजरात और राजस्थान राज्यों के संयुक्त उपक्रम की बात कर रहा है? तो जो नर्मदा नदी पर परियोजना चल रही है, जिससे कि पेयजल परियोजना है ये, तो इसमें कौन कौन से जिलों की भागीदारी है? एमपी, गुजरात और राजस्थान। तो यहाँ से अपन को पता चल गया कि नदियों पर जो परियोजनाएं चलती है उनसे क्वेश्चन बनने की संभावना रहती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना, सामान्यतः राजस्थान में दक्षिणी पश्चिमी मानसून की अवधि, मतलब जो बारिश के दिन आते हैं, चौमासा जिसको बोला जाता है, उसकी अवधि क्या रहती है? चौमासा चार माह का समूह चौमासा कहलाता है। जून से स्टार्ट होता है और सितंबर तक बारिश होती है। इसी में बुआई होती है जो कि उड़द अपनी फसल होती है ना, उड़द, दालें, मूंग, अरहर, इनकी बुआई इसी माह में की जाती है। सितंबर के बाद गेहूं, सरसों, इनकी बुआई की जाती है। तो ये फसलों का भी आपको याद रखना है, रबी और दो तरीके की फसलें होती है ना, रबी और खरीफ की, रबी और खरीफ की। तो खरीफ तो हो जाती है ज्वार बाजरा, ज्वार बाजरा, और रबी में आ जाती है जौ सरसों, ठीक है, जौ सरसों में चना हो गया, ये रबी में आ जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। निम्न में से कौन सा कथन राजस्थान में गिर गोवंश से संबंधित है? गाय के बारे में, मतलब पशु से। यहाँ से क्या इंपॉर्टेंट शब्द निकल के आया है कि पशुओं से क्वेश्चन आना है। पशुओं की जनसंख्या पूछ ले, पशुओं के बारे में पूछ ले, अपनी ये जो भेड़ें होती है, लड़ियाँ जिनको बोला जाता है, बकरियों से क्वेश्चन पूछ ले। तो गिर गोवंश की बात करूँ मैं आपको तो इसके बारे में बता दूँ, ये अजमेर नागौर वाले जोन में मिलती है। यहाँ पर इसने बोला है कि इसे अजमेर में पाला जाता है, तो ये लाइन सही है। इसके दो तीन नाम और होते हैं, इसको रांडी, इसको रांडी बोला जाता है, इसको राठी भी बोला जाता है, इसको रांडी, राठी और एक रेंडिया, रेंडी शब्द भी इसके लिए यूज किया जाता है। तो ये भी इसमें, इसने यहाँ पर देखो, निम्न में से कौन सा कथन राजस्थान में गिर गोवंश के बारे में असत्य है। पूछ क्या रहा है कि जो सही नहीं है वो अपन को डिफाइन करना है। तो देखो ये भी सही है, अजमेर में पाला जाता है इसको, रेंडिया इसका नाम है, और इसका उद्भव सौराष्ट्र, सौराष्ट्र का जो एरिया है अपना गुजरात, मालवा, और इसके नीचे चलने अपन महाराष्ट्र वाला जो जोन है इसको सौराष्ट्र बोला जाता है। तो ये वाली लाइन भी इसके बारे में सच है। तो यहाँ से असत्य कथन कौन सा है? ये है कि इसके बैल है जिनको दौड़ में नहीं यूज करके ये कृषि में काम आते हैं। इसमें काम आते हैं, ये कृषि में काम।
कृषि में इनको उपयोग में लिया जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। नए मूल की जलोढ़ मृदा नहीं पाई जाती है। नहीं पाई जाती है से मतलब क्या है कि नदियों से बहकर आने वाली जो मृदा है वो किस ज़िले में नहीं पाई जाती है। तो दोस्तों चंबल का जो बीहड़ वाला एरिया है, इस बीहड़ वाले एरिया में क्या है, कटाव होता है चंबल नदी से, और इससे ना तो मिट्टी बसती है और जो मिट्टी है उसको भी ये काट कर ले जाती है चंबल। तो कोटा माधोपुर, सवाई माधोपुर हुआ, करौली हुआ, इनमें बीहड़ बने हुए हैं चंबल नदी से, तो ये कोटा हो जाएगा जिसमें जलोढ़ मृदा नहीं पाई जाती। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। परियोजनाएं दी हुई है और नहरें हैं, किस नहर पर कौन सी परियोजना है ये अपन को सम्मिलित करना है। यहाँ पर बात करते हैं भाखड़ा नांगल। भाखड़ा नांगल जो है जिससे गंग नहर वगैरह निकली हुई है, तो ये है बिष्ट और दोआब नदियों पर। नेक्स्ट बात करते हैं चंबल परियोजना। चंबल परियोजना दिगोद, दिगोद में चली हुई है, ये चंबल नदी पर चली हुई है और ये दिगोद है कोटा का। कौन से डिस्ट्रिक्ट का है ये? कोटा का दिगोद, कोटा का दिगोद, यहाँ से ये ठीक है। नेक्स्ट है व्यास। व्यास की बात करें तो व्यास कहाँ है? व्यास है अपना व्यास और सतलज। व्यास परियोजना है जो व्यास और सतलज। इंदिरा गांधी की बात करूंगा तो ये जयनारायण व्यास नहर पर है इंदिरा गांधी, ऑप्शन डी। इनके अनुसार अपन देखेंगे तो ऑप्शन डी मेरा राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। आभानेरी बावड़ी, आभानेरी, आभानेरी कहाँ पर है अवस्थित? अवस्थित ये दौसा में है, दौसा जयपुर के पास। तो चांद बावड़ी और आ, ये किस तरीके से बनी हुई है इसके बारे में डिफाइन करता हूँ मैं। इस तरीके से सीढ़ी नुमा जो बावड़ी बनी हुई है तो आभानेरी दौसा में। मरु विकास बोर्ड की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो ये मरु विकास बोर्ड जो मरुस्थल वाला एरिया है उसके लिए विकास बोर्ड की स्थापना 1966 में की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, बीकानेर का पहला कौन सा राजा जिसने अकबर की अधीनता स्वीकार की थी? दोस्तों अकबर की स्वीकार अधीनता स्वीकार करने वाला राव कल्याणमल, राजा कल्याणमल था। हर्ष माता चांद बावड़ी, ये चांद बावड़ी से आपको याद हो जाना चाहिए कि चांद बावड़ी अभी मैंने बताई है आपको, दौसा जिले में है जो कि जयपुर के पास पड़ता है। राजस्थान में परिवहन विभाग का आदर्श वाक्य, इससे क्या पता चलता है अपन को? इस क्वेश्चन से पता चलता है कि जितने भी डिपार्टमेंट बने हुए हैं उनके कोई ना कोई आदर्श वाक्य होते हैं, कोई ना कोई मोटो होता है, वो मोटो हमें याद होना चाहिए। तो यहाँ से मूव ऑन इसका मोटो है अपना डिपार्टमेंट कौन सा, ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट का, तो चिरेवती चिरेवती के नाम से भी डिफाइन किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से जवाई नदी किस नदी की सहायक नदी है? तो जवाई नदी लूणी नदी की सहायक नदी है। लूणी नदी जो कि अपने पश्चिमी राजस्थान से बाड़मेर, ये नागौर, इस वाले जोन में जो है वो पश्चिमी राजस्थान की एकमात्र नदी है लूणी नदी, जिसकी सहायक नदियां हैं जवाई, जोजड़ी, सूखड़ी, ये सब इसकी सहायक नदियां हैं। ये नदियों में अपन को डिफाइन करना है, मतलब नदियों से एक क्वेश्चन आएगा, नदियां में अच्छी तरीके से और उसकी सहायक नदियां भी याद होनी चाहिए। यहाँ से ये क्लियर हो गया। राजस्थान में निम्न में से किस स्थान पर केंद्रीय भेड़ एवं ऊन शोध ऊन शोध, तो भेड़ और तो केंद्रीय भेड़ व ऊन शोध संस्थान अवस्थित है। अविकानगर टोंक में ये है, आपको भी ये याद होना चाहिए। ठीक है, बीकानेरी नरमा व मालवी। देखो नरमा एक अपनी जो है ये कपास के लिए यूज किया जाता है, तो इसने पूछा भी यही है कि किस में किसकी है। यहाँ पर गेहूँ, मक्का, मूंगफली दी हुई है, लेकिन नरमा से अब डिफाइन हो गया कि ये कपास के बारे में पूछ रहा है, मतलब भेड़ों का क्वेश्चन आ चुका है इनडायरेक्टली। बीकानेरी नरमा जो कि भेड़ से प्राप्त होती है, कपास का एक प्रकार है। राजस्थान के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का लगभग कितना प्रतिशत पश्चिमी मरुस्थल प्रदेश के तहत आता है? पश्चिमी मरुस्थल, जब ना जो मरुस्थल वाला एरिया है ये कितने परसेंट में है, तो ये इकसठ परसेंट में अपना मरुस्थल जोन पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, वालरा पद्धति जो कि पर्यावरणीय अवनयन का कारण है, एक प्रकार का है। देखो वालरा एक कृषि की पद्धति है। कृषि की पद्धति कौन है? ये जो भील और जंगली जंगलों में रहने वाली जो जनजातियां हैं इनके द्वारा की जाने वाली एक प्रकार की कृषि की पद्धति है। ये जंगलों को जलाते हैं और उनको साफ करके वहाँ पर खेती करते हैं। के बाद नेक्स्ट अगले साल दूसरी जगह जाते हैं और दूसरी जगह भी यही करते हैं। तो ये एक प्रकार से पर्यावरण का अवनयन, पर्यावरण का डिस्टोरेशन, इसका डिग्रेडेशन कर रहे हैं, ये कृषि की पद्धति से संबंधित। इनमें से कौन सी रेखा राजस्थान के दक्षिणी भाग से गुजरती है? दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि ये मेरा पृथ्वी हो गई, ये हो गई विषुवत रेखा, विषुवत रेखा से साढ़े तेईस डिग्री पर कर्क रेखा है और नीचे की तरफ जाऊंगा तो मैं मकर रेखा है। दोस्तों वो एक ग्रीनविच रेखा हो गई और यहाँ पर मेरा ये इंडिया हो जाएगा। इंडिया में इस तरह इस जगह पर राजस्थान हो, तो ये तो कर्क रेखा हो गई, ये हो गई विषुवत रेखा और ये हो गई मकर रेखा। तो कर्क रेखा जो है मेरे राजस्थान से गुजर रही है। इसमें भी कन्फ्यूजन हो जाता है, अपन कर्क रेखा मकर रेखा में कन्फ्यूज हो जाते हैं क्योंकि दोनों पृथ्वी पर ही है। राजस्थान में निम्न में से किस नदी पर बीसलपुर डैम, बीसलपुर डैम जो है वो मेरे बनास नदी पर बना हुआ है, टोंक में अवस्थित है ये, ईसरदा टोंक में इसकी स्थिति है और अभी इसमें परियोजना का काम चल रहा है, इस डैम को दोबारा कंस्ट्रक्ट किया जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Rajasthan metro sorry Jaipur metro rail प्रणाली भारत की एसी प्रणाली है। एसी से मतलब है कि कौन से नंबर की प्रणाली है? तो दोस्तों जयपुर से पहले इंडिया में पांच जगह और मेट्रो स्टेशन बनाए जा चुके हैं। जयपुर में जो है छठवें नंबर का मेट्रो सिस्टम था। इंदिरा लिफ्ट नहर सिंचाई परियोजना राजस्थान के किस जिले में है? तो इंदिरा लिफ्ट परियोजना की बात अभी अपन कर रहे थे जो कि एक नदी पर थी और ये नदी कहाँ है? अपने माधोपुर जिले में है। इंदिरा लिफ्ट नहर से आपको ये नहीं समझना है कि ये इंदिरा गांधी नहर से संबंधित है जो कि पश्चिमी राजस्थान में जा रही है, वो नहीं है। यहाँ पर ये सवाई माधोपुर इसमें आंसर आए। नेक्स्ट क्वेश्चन है बलवद विलास, बलवद विलास की रचना। तो दोस्तों यहाँ पर एक चीज़ हमें आ जानी चाहिए कि साहित्य।
साहित्य, कौन सा साहित्य किसने लिखा है, इससे एक क्वेश्चन हर क्वेश्चन हर एग्जाम में पूछा जाता है। तो ये एक इम्पोर्टेंट टॉपिक हो गया, साहित्य हमें पढ़ना है, याद हो जाना चाहिए इसके सारे। यहाँ पर बलवत विलास की बात करता हूँ तो सॉरी सॉरी मैं नैन्सी गलत लगा चुका हूँ। मैं सूर्यमल मिश्रण, बलवत विलास किसने लिखा था? सूर्यमल मिश्रण ने। नेक्स्ट की बात करते हैं नंबर twenty three four twenty four. Rajasthan विधानसभा की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन बनी? तो पहली महिला अध्यक्ष थी, क्या हो गया इसको, हो गया ठीक। राजस्थान विधानसभा की प्रथम महिला अध्यक्ष, प्रथम महिला अध्यक्ष की बात करूं मैं, जो कि विधानसभा में बनी थी, वो थी कौन? कमला बेनीवाल। ये अध्यक्ष बनने वाली कौन थी? कमला बेनीवाल। निम्नलिखित में से कौन सी डाबी शहीद, डाबी में शहीद हुए थे? तो ये किसान आंदोलन, टॉपिक किससे आ गया? किसान आंदोलन। तो यहाँ से हमें डिफाइन हो गया कि किसान आंदोलन जो है याद होने चाहिए, कौन इसमें किस किसान आंदोलन में शहीद हुआ था, कौन सा किसान आंदोलन कब चला था, ये इंपॉर्टेंट टॉपिक हो गया। तो यहाँ पर डाबी में नानक जी भील थी जिनकी हत्या कर दी गई थी अंग्रेजों द्वारा और ये शहीद हो गए थे नानक जी भील। नेक्स्ट है विक्रम संवत पंचांग के अनुसार शीतला अष्टमी, शीतला अष्टमी चाकसू में इसका मेला पड़ता है शीतला माता का। तो यह कब मनाई जाती है? तो ये मनाई जाती है चैत्र कृष्ण अष्टमी। कब मनाई जाती है? चैत्र कृष्ण अष्टमी, शीतला अष्टमी। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। निम्नलिखित राजस्थानी बोलियों में से गुजराती का मजबूत प्रभाव, गुजराती कौन सा एरिया आ गया अपना? ये बांगड़ वाला, बांगड़ से मतलब है कि जो नीचे की तरफ है, बांसवाड़ा डूंगरपुर, तो इसमें मेवाती श्रुति से मिलती है, श्रुति से प्रभाव मिलता है राजस्थान के मेवाती भाषा का। मेवाती गुजराती एक उपबोली है और अपना गुजरात से जो टच एरिया है वो है डूंगरपुर बांसवाड़ा, उसमें मेवाती, सॉरी सॉरी बांगड़ी, इसमें बांगड़ी है और मेवाती नहीं है। मेवात वाला तो इधर ही एरिया है, बांगड़ी यहाँ पर इसमें आंसर हो जाएगा। मेवात वाला तो इधर है अपने अलवर भरतपुर की सर, बांगड़ी हो जाएगा। ढोला मारूरा दुहा किसकी रचना है? ढोला मारूरा दुहा कवि कल्लोल या कुशलाभ भी इसको बोला जाता है। एक और इसका नाम है लाभ, लाभ भी इसे कवि कल्लोल या कुशलाभ। तो यहाँ से एक और दो क्वेश्चन आ चुके हैं, आपको अपन पहले भी डिस्कस कर चुके हैं, दो क्वेश्चन आ चुके हैं रचनाओं से, तो रचनाएं हमें याद होनी चाहिए। बडार भोज किस अवसर पर रखा जाता है? दोस्तों बडार, बडार से मतलब है कि अपनी जनसंख्या कब बढ़ेगी? जब विवाह होगा, विवाह होगा तो जनसंख्या बढ़ जाएगी। बडार भोज की कहानी खत्म हो। यहाँ एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि अब जो पेपर बनेगा 2022 में, उसमें संविधान के भी क्वेश्चन होंगे। तो ये 40 क्वेश्चन मात्र यहाँ अभी तक तो इतिहास, जीके और से संस्कृति से ही आ रहे थे, लेकिन अब जो है इसमें कुछ क्वेश्चनों की संख्या रहेगी, वो अपने रहेगी संविधान से। गवरी किस विधा के लिए जानी जाती है? गवरी देवी जो है वो मांड गायिका के लिए जानी जाती है, मारवाड़ क्षेत्र से। इस दुर्ग में जय बाण तोप रखी है। दोस्तों जैसे जयगढ़, जैसे जयगढ़, जैसे जयगढ़, जयगढ़ में जयबाण तोप रखी हुई। ये याद करने का आसान सा तरीका है। नक्की झील कहाँ है? नक्की झील उदयपुर, देवताओं के नाखून से बनाई हुई, ऐसा इसको माना जाता है। नक्की झील उदयपुर में है। जयपुर में मीनाकारी कला की किस शासक के काल में आई थी? मीनाकारी जो है अपन मुगल आए थे, मुगल भारमल मिर्जा, भारमल मानसिंह और मानसिंह जो है उसके टाइम पे आई थी मीनाकारी, मानसिंह। निम्नलिखित में से बोलियों में से कौन सी ढूंढाड़ी की उपबोली है? ढूंढाड़ी की बात करूं मैं तो ढूंढाड़ी जो है ये जयपुर के आसपास बोली जाती है और उपबोली है ये तोरावाटी है। ढूंढाड़ी अपने जयपुर के आसपास बोली। निम्नलिखित में से कौन सा एक लोक चित्रकला का अंग नहीं है? देखो चित्रकला का अंग नहीं है और एक चित्रकला ये बनी ठनी है जो ये तो खुद है एक चित्रकला है, लेकिन फड़ एक चित्रकला का अंग है, सांझी चित्रकला का अंग है और पथवारी एक चित्रकला का अंग है, लेकिन ये खुद क्या है, एक चित्रकला है जो कि किशनगढ़ की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है मेरा, बांधो और रंगो, बांधो और रंगो कला में राजस्थान में से कौन सा स्थान प्रसिद्ध है? दोस्तों जयपुर, जयपुर में रांदो और बांधो और रंगो कला इम्पोर्टेंट स्थान प्ले करता है, जबकि बाड़मेर में क्या है, अजरक प्रिंट, दाबू प्रिंट अपने बाड़मेर में है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। इस वर्ष सांभर झील के नमक पर ब्रिटिश एकाधिकार स्थापित हो गया था। तो दोस्तों ब्रिटिश वासियों ने अपने सांभर झील जो कि जयपुर में है इस पर एकाधिकार स्थापित कर लिया था। ये था सन अठारह सौ उनहत्तर। ऑप्शन बी यहाँ पर मेरा हो, हो जाएगा, 1869 यहाँ पर आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, 1803 में अंग्रेजों द्वारा अंग्रेजों के साथ संधि करने वाले संधि करने वाले अलवर राज्य के प्रथम शासक कौन थे? तो दोस्तों बख्तावर सिंह यहाँ के शासक थे जिन्होंने अंग्रेजों के साथ 1803 में संधि की थी। ये संधि की बात करूँ मैं तो ये एकीकरण वाला जो चैप्टर है वो अपन को पढ़ना है और एकीकरण के अलावा अठारह सौ सत्तावन की क्रांति है, वहाँ से हमें इसका सारे डिटेल लेनी है, वहाँ से बात करेंगे। संयुक्त राजस्थान में राजस्थान संघ में मेवाड़ के विलय से अस्तित्व में आया का उद्घाटन किसने किया? तो दोस्तों जो एकीकरण वाला जो मैं अभी बोल रहा था आपको, एकीकरण सात चरणों में एकीकरण हुआ था, राजस्थान का सात चरणों में एकीकरण हुआ था। सबसे पहले बना अपना A B C D, Alwar Bharatpur Dholpur मिलके क्या बना, ये ये बना सबसे पहले ए बी सी डी करके अलवर भरतपुर धौलपुर, ये बन गया था मत्स्य संघ। दूसरे चरण की बात करें तो दूसरे चरण में अपने बना था राजस्थान, पूर्व राजस्थान संघ। चरण में कौन बना था? पूर्व राजस्थान संघ। तीसरे चरण की बात करेंगे तो संयुक्त राजस्थान, ये जो बात कर रहा है यहाँ पे, ये अपने तीसरे चरण में बना संयुक्त राजस्थान 18 अप्रैल उन्नीस सौ अड़चास को। दोस्तों इनका उद्घाटन अभी क्वेश्चन पे बाद में आते हैं, उससे पहले मैं आपको बता दूं चौथा चरण है। चौथे चरण में अपने राजस्थान को संयुक्त राजस्थान को वृद्ध राजस्थान में कन्वर्ट हो गया था। पांचवें चरण में संयुक्त वृद्ध राजस्थान बना था और छठवें चरण में राजस्थान संघ बना था। जबकि अंतिम चरण है में अपना राजस्थान डिफाइन हुआ था। राजस्थान शब्द अंतिम चरण से आया था, जहाँ पर 1 नवंबर 1956 को आबू दिलवाड़ा एमपी से मंदसौर जिले का सुनील ठप्पा गांव राजस्थान में शामिल कर लिया गया था और अजमेर का मेरवाड़ा के बाद राजस्थान का निर्माण हुआ था। तो दोस्तों यहाँ पर जो क्वेश्चन था, संयुक्त राजस्थान जो राजस्थान संघ में मेवाड़ के विलय से अस्तित्व में आया, उसका उद्घाटन किसने किया? तो दोस्तों पहले और दूसरे के बाद में, पहले और दूसरे का एनपी गोडविल ने किया था, वीपी मेनन इन दोनों ने किया था, जबकि के बाद वाले का उद्घाटन जवाहरलाल नेहरू साहब ने किया था। बात कर लेते हैं जो कि आज का लास्ट क्वेश्चन है, जयपुर शहर का वास्तुकार नगर नियोजक कौन था? जयपुर का इंजीनियर कौन था, सिविल इंजीनियर? तो यहाँ पर सिविल इंजीनियर जो था जिसने नक्शा बनाया था वो विद्याधर भट्टाचार्य जी थे, जयपुर नगर का नक्शा बनाया था। दोस्तों ये थे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। इसी तरीके के आपको आने वाले जो वीडियो है उनका नोटिफिकेशन मिलते रहेगा। दोस्तों कमेंट करके बताइएगा कि आपको वीडियो कैसा लगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए इतना ही। जय हिंद।